Welcome back to my channel Ayurveda Informative channel. As you know मैं हूं ममता और मैं आज आपके लिए छोटे से उपाय लेकर आई हूं। संतान प्राप्ति होगी आपकी और इस काम की मनोकामना पूरी होगी आपकी। कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को Ahoee Ashtami के रूप में मनाया जाता है। ये तिथि जो है 8 नवंबर के दिन पड़ रही है, रविवार है, इस दिन ये मनाई जाएगी। इस व्रत को महिलाएं संतान की लंबी आयु की कामना के लिए और अपने बच्चे के लिए जीवन की सुख शांति के लिए करती हैं। और जो निसंतान महिलाएं हैं उनको भी संतान प्राप्ति के लिए कुछ छोटे-छोटे उपाय आज मैं बता रही हूँ। जैसे कि इस अष्टमी का व्रत करने से माता पार्वती यानी अहोई की पूजा की जाती है। इस व्रत को खास तौर पर उत्तर भारत में हमारे यहाँ मनाया जाता है। संतान दंपति अगर इस तरह के उपाय करें तो संतान प्राप्ति के योग बन जाते हैं। जैसे दूध भात मैंने दिखाया था अभी आपको, उसका भोग लगाएं, सफ़ेद चीज़ का भोग लगाएं आपको, और चांदी के माला ज़रूर चढ़ाएं जैसे कि आप देख रहे हैं। और इसमें भी ज्योतिष भी हमारे यहाँ यही बताते हैं कि संतान सुख की प्राप्ति के लिए अहोई माता की पूजा के बाद भगवान शिव और माता पार्वती को दूध भात का भोग अवश्य लगाएं। और ये चांदी की माला, चार मोतियों की माला है, ये उनको माला जरूर पहनाएं। और वो आधा बचा हुआ भाग जो दूध भात का है वो आप किसी गाय को दे दें। और पीपल के पेड़ के नीचे परिक्रमा करके एक दीपक जरूर जला कर आएं। Ahoee Ashtami की माता की आपका कृपा बरसेगी। चांदी के चांदी के नौ मोतियों की माला अहोई माता का ध्यान करते हुए लाल धागे में डालकर आप इसे अपनी पूजा में माता अहोई को, माता गौरी को अर्पित करें। मन जल्दी ही आपकी हो सकता है मनोकामना पूरी करें। हमारे यहाँ ये माला पहनाई जाती है, ये रही आपकी चांदी की माला। और इस तरह से दो मोती हर साल डाले जाते हैं, एक इस साइड और एक इस साइड। और जैसे कि आपको मैं बता रही हूँ कि ये जो है ये नाम लिखने की जगह है। जितने भी आपके बच्चे हैं जिनकी जिनके संतान है वो संतानों के अपनी नाम लिखते हैं इसमें, और इसमें नाम लिखे जाते हैं। ये जो आप देख रहे हैं इसमें नाम लिखे जाते हैं उनके। पहले तो गेरू से लिखा करते थे, अब तो कुमकुम से भी लिख देते हैं क्योंकि गेरू मिलना मुश्किल है। और तुलसी माता की पूजा अवश्य करें इस दिन, जो है तुलसी माता की पूजा। इसके साथ साथ जो है सफ़ेद फूल माता को जरूर चढ़ाने हैं। एक छोटा सा तुलसी का पौधा जरूर लगाएं और शाम के समय सितारों को जल दें। ऐसा करने का ही प्रावधान है जिससे मनोकामनाएं जल्दी पूरी होती हैं। और एक पारद शिवलिंग, जी हाँ, माता गौरी और शिवजी की पूजा करने के लिए एक अगर आप पारस शिवलिंग के घर ले आते हैं तो ये और भी अच्छा होता है। कहते हैं कि माता अष्टमी जो है ना, गौरी जो है, ये पारस शिवलिंग तक अष्टमी से लेकर भैया दूज तक पारस शिवलिंग में ब्रह्म मुहूर्त में नियम से दूध का अभिषेक करें। साथ ही माता गौरी की जो है संतान प्राप्ति के लिए आशीर्वाद मांगे, प्रार्थना करें। मन में जो भी है आपके, आप उनसे कहें। ऐसा करने से भगवान शिव और माता गौरी आपको आशीर्वाद अवश्य इसमें माता गौरी को प्रसन्न किया जाता है। तो गणेश जी को तो आप भूल नहीं सकते। गणेश जी को, गणेश जी को तो गणपति बप्पा को तो माना ही जाता है माता की संतान। और अगर Ahoee Ashtami के दिन इसके बाद तक भी आप 45 दिन तक माता गौरी के लाल गणपति की बेलपत्र चढ़ाकर, जी हाँ बेलपत्र चढ़ाकर हर रोज ओम पार्वती प्रिय नंदाय नमः मंत्र का जाप ग्यारह माला अगर आप करते हैं तो आपको संतान प्राप्ति की इच्छा जो है जल्दी पूरी होने के योग बन जाते हैं। तो आजकल बुक्स आ रही है, अगर कथा आपको नहीं आती है तो मेरा एक कथा का वीडियो भी है, मैंने जो स्टार्टिंग में डाला था। अगर आप कहेंगे, अगर किसी को भी कथा चाहिए है, नहीं मिल रही है कोई कथा, मैंने उसी तरह से कथा कही है इसमें जैसे पौराणिक तरीके से की जाती है उस वीडियो में। जी हाँ, परंपरागत तरीके से, बिल्कुल जैसे कोई ना दादी नानी के मुंह से सुनते हैं, इस तरह की कथा का मैंने वर्णन किया है इससे पहले वीडियो में आपके लिए। अगर आपको उसका लिंक नहीं मिलता है, अगर आपको कहीं से कोई अच्छी कथा नहीं मिल रही है, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है। ये वैसे कैलेंडर के साथ भी कथा आती है, अगर आप इस कथा को नहीं पढ़ना चाहते हैं तो मैंने पौराणिक कथा दी हुई है जो मैं बचपन से अपनी मम्मी के मुंह से सुनती आ रही हूँ। दादी, नानी, चाची हमारे यहाँ वही सब करती थी, तो वो मैंने कथा, उसका कथा का वीडियो एक मैंने डाला हुआ है। और अगर आपको नहीं मिल रहा है, किसी कारणवश नहीं आपको मिल रहा है, तो मैं इसमें उसका लिंक दे दूंगी आपको। अगर आपको ना मिले तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपकी कोई भी इससे रिलेटेड कोई भी परेशानी है, कोई भी समस्या है, आप पूछ सकते हैं। और कहीं देखिए, हर जगह ये अलग-अलग मनाया जाता है। वैसे तो हमारे उत्तर भारत में मनाया जाता है ये। तो इसमें जो है हम बायना निकालते हैं। बायना it means कि इसके अंदर खाने पीने का जो भी सामान है उसमें मीठा भी हो, नमकीन भी हो। आप कच्चा बनाना चाहें कच्चा बना सकते हैं, आप पक्का बनाना चाहें पक्का बना सकते हैं, हलवा पूरी बनाना चाहें हलवा पूरी बना सकते हैं। जो भी आपकी श्रद्धा है उससे बना सकते हैं। देख, जैसे मैंने बताया इसमें सफ़ेद चीज़, इसमें सफ़ेद चीज़ ज़रूर शामिल करें। जैसे दूध भात का जिक्र आया है इसमें, तो आप थोड़ी सी खीर बना दीजिए। जी हाँ, मीठे का भोग माता गौरी को अवश्य लगाइएगा। और ये कथा तो मैंने दी हुई है, तो आप जिस भी तरह की कोई भी समस्या हो इसका समाधान आप चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सहयोग से 4000 सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं, परंतु मैं चाहती हूँ मेरा जो टारगेट है अभी बहुत बड़ा है, इससे कुछ नहीं होता है, ये 4000 सब्सक्राइबर से कुछ नहीं होता। फिर भी मैं जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं उनका हृदय से धन्यवाद करती हूँ। और आप सबसे एक ही विनती है, जो भी मेरा वीडियो देखते हैं प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, क्योंकि मैं आपके लिए बड़ी खोजबीन करके पंडितों के, ब्राह्मणों के पास जाती हूँ, इस तरह के उपाय जानकारी निकालने के लिए आप लोगों के लिए नई नई जानकारियाँ लेकर आती हूँ। जहाँ से भी मुझे कुछ भी मिलता है, आयुर्वेद में भी, पूजा पाठ में भी, कोई भी मुझे अगर नई चीज़ मिलती है तो मैं उसे लेकर आपके लिए अवश्य आती हूँ। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। अगर आपके पास भी कोई आसपास कोई ऐसे दंपत्ति हैं जो निसंतान दंपत्ति हैं, आप उनसे भी कहें कि वो विधि विधान से माता अहोई का व्रत करें, क्या पता माता उन पर कृपा कर दें। वैसे तो आजकल डॉक्टर्स भी बहुत फैसिलिटी है मार्केट में, बैठे हुए हैं इसी काम के लिए, पर फिर भी हमारे यहाँ तो पहले पौराणिक पौराणिक तरीके से इसी तरह से भगवान को प्रसन्न किया जाता था और कथा पूजा अर्चना की जाती थी। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि के लिए शुभ मुहूर्त के लिए जानना चाहते हैं और कुछ लोग कभी भी कर लेते हैं। अगर आप शुभ मुहूर्त में करते हैं तो आपको एक अच्छे फल की प्राप्ति होती है। जैसे 8 नवंबर के दिन सुबह सात बजकर उनतीस मिनट को भी शुभ मुहूर्त शुरू हो गया है, लेकिन नौ बजकर सुबह नौ बजे से शाम के जो है सुबह के नौ बजे से लेकर शाम के साढ़े छः बजे तक भी इसमें पूजा का विधान है। कोई बाधा नहीं है पूजा में, आप पाँच बजे भी कर सकते हैं, पाँच से शाम के छः छप्पन के बीच तक भी कर सकते हैं। इसमें भी बहुत अच्छा मुहूर्त है ये भी। और जो है इस बार कोई भद्रा वद्रा नहीं लगी हुई है, तो इसलिए आप पूजा कभी भी किसी भी टाइम कर सकते हैं। अच्छा मुहूर्त है ये, शाम तक अच्छा मुहूर्त है। और दूध का भोग अहोई माता को अवश्य लगाएं। अगर आप दूध की खीर नहीं बना पाते हैं तो दूध का भोग अवश्य लगाएं, मीठे का भोग अवश्य लगाएं। और तारों को अर्घ देते समय भी अपने हाथ में मीठा और जो कथा सुनते समय आपने चावल के दाने रखे हुए हैं वो ज़रूर रखें। करवे का जल है जो मैं बता रही थी आपको, दो करवे लगते हैं, एक करवे का जल जिसमें बिक्कू होता है, एक बिना बिक्कू का करवा होता है। जो उसमें जिसमें करवे में धार देने का बिक्कू बना होता है, उस करवे का जल को आप शाम को जल अर्घ दे दें। लेकिन एक दूसरा जो घड़ा होता है, करवा होता है आपका, बिना बिक्कू का होता है, उसके जल को आप उठा कर रख दें। दीपावली के दिन अपने घर में उसका छिड़काव करें, अपने बच्चे को, अपने पति को, जितने भी पुरुष हैं वो उस जल से स्नान करें। माता अहोई की कृपा, माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। इस तरह के छोटे छोटे उपाय करने से हमारे घर में सुख शांति बनी रहती है और माँ भवानी जो है, माता गौरी जो है प्रसन्न होती है। आने से पहले पहले हम सारे त्यौहार और सारे देव देवताओं को मनाना शुरू कर देते हैं, ताकि दीपावली के दिन हमारे घर में माँ लक्ष्मी के साथ साथ दूसरे भी देवताओं को पदार्पण।